नमस्कार दोस्तूं मैं हूँ प्रतीक स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर रिसेंटली आप सभी ने चैनल पर एक unfortunate accident देखा रहा होगा जिसमें हर्याना के एक भाई की ब्रेंड न्यू महिंद्रा थार पूरी तरा से जल कर खत्म हो गई थी कुछ एक महीने पुरानी SUV थी ये जिसमें आग लगने का exact reason सामने नहीं आ पाया कई बार जांच करने के बाद भी और कार मेकर और insurance company दोनों ही इस पर कोई clear जवाब नहीं दे पा रहे थे खैर बलकुल उसी से मिलता जुलता एक और incident मेरे पास आया है इन फैक्ट उसी incident को देखकर राजस्थान से महिंद्रा थार के ओनर मिस्टर लोकेश जाखड जी ने भी अपनी चीज़ें शेयर की है यह जिस गाड़ी को बूरी तरह से जलता हुआ आप देख रहे हैं वो है महिंद्रा थार का 4x4 डीजल बेरियंट जिसे वही October 2023 में खड़ीदा गया था और डिलेवरी से सिर्फ तीन महीने बाद यानि वही कोई 18 जनवरी के आसपास इस गाड़ी में देखते ही देखते ही अचानक से अपने आप आग लग जाता है और यह पूरी तरह से जल कर राक हो जाती है अब भाई वैसे तो ब्रेंड इन्यो गाड़ियों में आग लगने के मेंली दो रीजन्स होते हैं या तो आफ्टर मार्केट फिटमेंट्स या फिर दूसरा मैनुफैक्चरिंग डिपेक्ट इसके पहले वाली जो थार थी उसमें बाहर से कोई भी सामान नहीं लगा था जो के तरफ से कोई रिपोर्ड आया और नहीं अभी तक इंश्रेंस वालू ने कोई रिपोर्ड दिया इस गाड़ी का इंश्वरेंस एस्बी आई जनरल से हुआ था और से खाड़ी 15 अपरेल को गाड़ी को जले लगभग चार महीने हो जाएंगे लेकिन अभी तक इंशुरेंस वालों ने कोई भी रिपोर्ट ओनर को नहीं दिया है उनर ने बताया कि इंशुरेंस वालों ने गाड़ी का चार बार सर्वे किया है यानि पूरे गाड़ी को चार बार टेस्ट किया है उसका सैंपल ल लेकिन owner ने इस बात को फूरी तरह से deny कर दिया है, उन्होंने बताया कि हमारे गाड़ी में ऐसा कुछ था ही नहीं, in fact जब गाड़ी में आग लगा है, तब ये गाड़ी चल रही थी, और जैसे ही एक जगां पर ये रुकी, गाड़ी के आगे से धुआ निकलने लगा, और द के बंदे बोले कि परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो ऐसे ही आग या होगा हट जाएगा, अलकि ये चीज़ एक बार आग लगने के काफी पहले हो चुका है, लेकिन ये दूसरी बार आग लगने के एक या दो दिन पहले हुआ था, उसी दिन चेक इंजन का अधर गया था तो ज़िए मैं गड़ी के अंदर ही था, एक मेरे साथ मेरा बड़ा भाईवी था, जैसे मैंने गड़ी का स्विच बंद गिया तो इसके इंदर अग से दुआ निकला और गड़ी में दुआ दूँगे जैसे तेसे कर दे मा तो बार निकल गया मेरे तो कपड अधर बार गड़ी में जले था, अब उनका कल फोन आया था इनका, इंचुरेस वाड़ों का, वो सेंपल वकेरा भी लेकर गया था, तो नहोंने बुला है कि इसके अंदर पेंट्रोल का मिला है, एवी डेस पेंट्रोल के कारण गड़ी से थी है, ऐसा कुछ मेट्र ही नही किता ना तो गड़ी कंदर पेंट्रोल था, ना कुछ बोट्रोल था, अब वकील के पास भी गया था, वो बोल रहा है कि ये तो नहीं को बचेरा था, वो बोल रहा है कि हमें क्या कामने इसमेट्र में आपके ता, तो नहीं है, वो रहे था रिपोर्ट वगरा करें थे कि ए कोई डिक नहीं है कंपनी वाले भी चेक्षर गए गए दो तिन बार बंबे से भी आई से चेक्षर ने के लिए लिए ये चौटी बार सेंपल ले गए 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 जो अब रात का उतार का सेंपल ले गए हम दो थे और कुछ कपड़ा हो गए रहा थे हमारे वां कि हम काम भी के कंपनी वालों को वे वालों को वे बिए ज़िए और विप्ताया तो वो बोले ये तो नोर्मरी जिगनलाद भी कि लिए बार के से उसके अब गए जेक्श करते हैं कोई फिर गए जो दो पर मेन बार काम पर लिए अने जो अटें लिए तुर आपर में रिखा टीया थे नही तो भाई मैं आपर कोई ब्लेम नहीं डाल रहा किसी पर किसकी गलती थी किसकी नहीं थी लेकिन फिर भी चार महीने हो चुके हैं गाड़ी को चले, चार बार इसका टेस्ट हो चुका है अभू तक क्या इंशुरेंस वालों को पता ही नहीं लग पाया कि आग कैसे लगा चाओ, ये सही चल रहा है कमपनियों का सीन, आम आदमी से पैसे लेकर उसी को परेशान करना, खेर भाई हम रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं SBI जनरल से और महिंदरा ओटो से, कि वो जल्द से जल्द इसका रिपोर्ट ओनर को दें, ताकि पता चल सके कि गाड़ी में आग कैसे लग रहा है, अलाकि मैं इस फथार की बात नहीं कर रहा, क्यूंकि अभी तक मुझे भी नहीं पता कि इसमें आग क्यूं लगा है, मैं सिर्फ वीडियो इसलिए बना रहा, क्यूंकि मैं उनरक चार महीनों से परेशान हो रहे, अब रिपोर्ट में जो भी आएगा, वो भी मैं आ कि आप तक पहुंचाऊंगा, लेकिन इसके अलावे भी कुछ ऐसे केसिस थे, जो ये बता रहे थे कि इनके गाड़ियों में कहीं न कहीं मैनुफैक्चरिंग डिपेक्ट था, जिस पर कमपनी को बहुत अच्छे से द्यान देना चाहिए, बाजी भाई आपको इस पूरे इ कैसे कि दो ये बताँ ये और में कहीं से दिए को फे दोने टादे हैं तक कर दो ये रहाँऔर छो इनके बादे हैं को फो ये बताँ है जादे हैं।